नमस्कार दोस्तों, स्वागत थे आप सभी लोगों का एक वार्षर से, आज रात से पूरे इंग चामन वार्षों तक इन पांच राशियों पर धन लुटाएंगे महादेव, कहीं वो राशी आपकी तो नहीं। दोस्तों, हम कई सारे देवी देपताओं की पूजा पाठ करते हैं, लेकिन उन सभी देपताओं में से भगवान भोले नात की महिमा अपरम पार है। बाबा भोले नात भी हैं, और इसी के साथ उनकी क्रोध की ज्वाला से कोई भी बच नहीं सकता, तो वहीं उन्हें परसंद करना भी अन्य देवी देपताओं में से कहीं ज़्यदा आशान है। जी हां दस्तो, भगवान भोले नात ने शमय समय पर अपने विभिन शुरूपों के दर्शन हमें दिखे हैं। भगवान सीव के भक्तों को नहीं मृत्यू का भे रहता है और नहीं रोग का और ना शोक का, सीवतत्य उनकी मन को भक्ती और सक्ती का शमर्थ देता है। इस मंतर के जाप से भगवान सीव की अश्यम कर्पा मिलती है। सास्त्रों में इस मंत्र को कई कर्ष्टों का निवारन बताया गया है दोस्तों यह मंत्र ओम नवे शिवा है दोस्तों भगवान सीव का बाहन ब्रिशब यानि की बैल है और यह हमेशा भगवान सीव के साथ रहता है ब्रिशब धरम का प्रतीक है महादेव इस चार पेरवाले जानवर की शिवारी करते हैं जो की हमें यह शीख देता है कि धर्म अर्थ काम और मौक्ष उनकी कृपाश ही मिलती है इस तरह सीव सरूप हमें बताता है कि उनका रूप बिराट और अनन्त है और उनसे ही शारी स्रिष्टी समाई हुई है सास्तरों के इंसार कहा जाता है कि भगवान सीव की कृपा जिस बेक्ति पर हो जाती है उसकी किस्मत रातो रात चमक जाती है और उसके जीवन के सभी कष्ट और समशाएं महादेव दूर्द कर देते हैं स्वेम इसी संबन्ध में हम आपको बताने जा रहे हैं की काफी समय के बाद आज रात एक ऐसा सुब और महा श्रयोग बन रहा है जिसके परभाव से कुछ राश वालों के किस्मत अब चमकने वाली है आज हम आपको बताने जा रहे हैं उन्हीं राशी वालों के नाम जिनको भगवान महादेव आज राश से पूरे इंग्चावन वर्सों तक स्वैम माला माल करने वाले हैं तो आईए जान लेते कि आखिरी भागसाली राशियां कौन कौन सी है जिनके उपर महादेव की विशेश क्रपा बरशने वाली है जिनको उपर महादेव धन लुटाने वाले हैं तो आप से अन्रोध है कि बीड़ो को आप बिल्कुल भी मिश ना करें और इसे शुरू से लेक में तेजी देखने को मिलेगी अपार धन संपता की प्राप्ती होगी कई महतपूर योजनाओ का लाव मिलेगा जो कारा धूरे पड़े थे पेंडिंग थे उन्हें पूरा कर सकते हैं महतपूर लाव देखने को मिलेगा होगी कई अच्छी जग्ह से आपको अफसर प्राप्त होगे शाती धनलाप की प्रवल योग बन रहे हैं धोरे पड़े थे पिर्णेंग थे उन्हें पूरा कर सकते हैं साथी साथ इसमें नई योजनाओं का लाभ मिलेगा नए कारोबार का विस्तार कर पाएंगे साथी आप वो बिजनेस प्यापार में तेजी से मुनाफा कमानी का आपको मौका मिलेगा महादेव इकरपा से आप क्यामदनी के स्रोथ बढ़ेंगे और इसमें अपने घर परिवार में शुक शंबरधी लाएंगे जमीन प्रपर्टी के सौधा करेंगे महादेव इकरपा से आपको इसमें नोकरी में प्रोमोशन होगा और बड़े दिक्यारों से समन्द बहतर होंगे साथी साथ रुक वो फस्व धन प्राप्तों का धन संपत्ति के लाव मिलेगा कई कारियों में आपको उपलाब्धियां प्राप्तोंगी जो कारा धूरे पड़े थे प्रिंडेंग थे उन ही पूरा कर सकते हैं महादेव के क्रपा से आपके आमदरे के स्रोथ बढ़ेंगे साथी साथ आपके नए-ने कारियों में उपलाधियां प्राप्तोंगी साथी साथ आपको जो कार आपके रुके हुए थे वो कार आशानी से पूरे हो जाएंगे और आप भाग दोड़ में ब्यस्त भी रहेंगे महादेव के खिरपा से आपका बैवाहिक जीवन काफी सांत रहेगा और सुख में रहेगा अगले जो राशी जैनी तीसरी है दोस्तों वो है यहाँ पर मिथुन राश मिथुन राश के आपको बता दे कि आज राश से पूरे इंग चामन वर्सों तक महादेव धन लुटाएंगे और आपके घर में सुख मंगल कार हो शकते हैं धारवी कारकरमों का उजन हो शकता है अब यह जैतकों के नए रिष्टे आएंगे और इस्टुडेंट के लिए काफी अच्छा रहने वाला है किसे चमातकार से कम नहीं है मेहनत के दम पर आप आगे बढ़ेंगे और आप इसमें काम्याबी के सिखर पर रहेंगे महादेव की कृपा से आपको दिन दुगनी राच चोगनी तरक्की प्राप्ती होगी और नए अबसर प्राप्त होंगे महादेव की कृपा से आपको इसमें आपके प्रेम जीवन में खुश्या वर्षेंगे लबलाई पर चिरेगी लब पाडर कुछ गिप्ट और उपहार देंगे उनके साथ काफी अच्छा वक्त विताने का मौका मिलेगा जो कारा धूरे पड़े थे पिंडिंग थे उन्हें पूरा कर सकते हैं महत्पूर लाब देखने को मिलेगा अच्छे अबसर आपको प्राप्त होंगे आपके दोरा बनाएगे योजराई काफी कारगर सावित होगी लाब की सित्री लगतार बने रहेगी ब्यापारी की स्थल पर आपको तेजी से मुनाफ़ा देखने को मिलेगा निश्य तोर पर इसमें आपके आमदनी के सरोद बढ़ेंगे अब अगली यानी जो चोथी जो राशी आती है दोस्तों वो है यहां पर मकर रास मकर रास कायत को बढ़ा देगी आज रास से पूरे 51 वर्सों तक महादेव की किरपा बरसेगी धन संपत्ति कलाब होगा आमदनी के जरीए बढ़ेंगे ब्यापार में वर्दी होगी कई महत्पूर योजनाओं को लाफ मिलेगा जो कारा धोरे पड़े थे पिंडिंग थे उन्हें पूरा कर सकते हैं लाप किस्तिती लगतार बने रहेगी और ब्यापार में वर्दी देखने को मिलेगी कई महत्पूर्ण छेतरों से चमतकार देखनें को मिलेगा आपके दोरा बनाएगे योजनाई काफी कारगर सावित होगी लाब किस्तिती लगतार बने रेगे ब्यापार में वर्दी होगी जो कारगर धोरे पड़े थे पिंडिंग थे उन्हें पूरा कर सकते हैं लाब किस्तिती लगतार बनी रहेगी ब्यापार में वर्दी देखनों को मिलेगी कुछ अच्छे कारवार का विश्तार कर पाएंगे साथी साथी इसमें भागदोर में काफी विस्त रहेगे अब जो अगली यानी जो पांचवी जो राशी है वो है मीन रास मीन रास क्यातकों आज रास से पूरे इंग चामन वर्सों तक महादेव की विशेश क्रिपा दिष्ट बनी रहेगी नए नए अवसर आपको प्राप्त होंगे नए कारियों बर्दी प्राप्त होगी सवाज नमान समान की प्राप्ती होगी साथी साथ इसमें भाग दोर बनी रहेगी भाग दोर की जरी आप जबर्यस्त मुनाफ़ा कमाएंगे इस्टूडर निकले प्रतोगी परिच्छा और कंप्रटीशन में भाग लेने का मोका मिलेगा अच्छे अविसर की तलास में थे वो अच्छे अविसर प्राप्त होंगे कई महत्पूर जजनाव का लाप मिलेगा जो कार धूरे पड़े थे पिंडिंग थे उन्हें पूरा कर सकते हैं महत्पूर लाप की सिती बनी रहेगी लगातार प्रयास करेंगे तो सफलता कदम चूमेगी ब्यापार में वर्दी होगी अच्छे कारवार का विस्तार करेंगे दोस्तो भागवान भोले आते अब आज राज से पूरे इंग्चामन वर्सों तक इन पांच राशों पर धन लुटाएंगे महादेव किरपा से इन पांच राशों के किसमत चमक जाएगी तो कमेंटे सिक्सन में दोस्तो जरूर लिखेगा हर हर महादेव और दोस्तो बीडियो को लाइक करके इसे अपने दोस्तों को ज़्यदा ज़्यदा शेर अवश्य करिएगा और साथी साथ दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को प्रेश जरूर करिएगा हर हर महादेव